दोस्तों, ये K-9 सीरीज का weighing scale है। इसके बारे में मैंने पहले भी एक वीडियो बनाई है, लेकिन ये वीडियो में मैंने पूरी डिटेल इसमें शामिल कर ली है। इसका ये weighing scale का पूरा सेटिंग मैंने इस वीडियो में बताया है। तो दोस्तों देखते रहिए ये पूरा वीडियो और सब सेटिंग आप अच्छी तरह सीख सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये K-9 सीरीज का weighing scale है पूरा। और इसमें सबसे पहले आपको क्या करना है, ये कांटा स्टार्ट है, लेकिन पहले कांटे को बंद कर देना है। बंद करके फिर ये जो लाल बटन है उसको दबा के स्टार्ट करना है। अब जब भी स्टार्ट करोगे तब जब ये पास लिखा आए तब तक आपको ये बटन छोड़ना नहीं है। फिर ये सिक्स जीरो आएंगे, तो उसमें आपको क्या करना है, इसका पासवर्ड डालना है। ये बोलता है पासवर्ड, तो पासवर्ड इसका क्या है, ग्यारह चौबीस। तो ऊपर का जो बटन है उससे लिख के इसको आगे करके यहाँ से लिखा जाता है। तो यहाँ पे आपको लिखना है ग्यारह चौबीस। ग्यारह चौबीस लिखने के बाद आपको लाल बटन दबाना है। जैसे ही लाल बटन दबाओगे तो क्या लिखा आएगा, मतलब आप calibration मोड में चले गए हैं। ये रेंज है, रेंज का मतलब क्या है कि आपको एक कैपेसिटी सेट करनी है या दो। अगर एक कैपेसिटी रखनी है मतलब 200 किलो 20 ग्राम रखना है तो यहाँ पे एक लिखना है। और ये इसकी एक्यूरेसी है, टू का मतलब 20 ग्राम की एक्यूरेसी, तो यहाँ पे आपको दो रखना है। और यहाँ पे आप देख रहे हैं छोटा सा डॉट दिखाई देता देता होगा, तो आपको क्या करना है, मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे डॉट है और बाद में दो शून्य है। तो आप ये जो जीरो, ये जो डॉट है उसको आप ये बटन से आ, कहीं भी रख सकते हैं। तो 200 किलो है तो आपको आ, डॉट के बाद दो जीरो रखना है, ऐसे सेट करना है इस डॉट को। और फिर कैपेसिटी है तो यहाँ पे दो सौ पॉइंट जीरो जीरो, तो यहाँ से आपको लिखना भी दिखा देता हूँ, ऐसे लिखा जाता है। ये 200 किलो मैंने लिख दिया है। फिर टायर दबाना है। नो लोड का मतलब क्या है कि weighing scale में जो भी वजन है वो आपको ले लेना है। फिर लाल बटन, यहाँ पे लोड लिखा आ गया। फिर ये काउंट आएगा और जैसे ही आप ऊपर वजन रखोगे तो ये काउंट बढ़ जाएगा।
देखो मेरे पास वज़न है नहीं लॉकडाउन की वजह से, तो मैंने ये बोरी का वज़न पहले से ही कर लिया था और वही वज़न मैं आपको रख के दिखाऊं दिखाऊंगा। आपको, आपके पास अगर बीस के जी या कुछ भी वज़न है तो आपको वो रखना है, लेकिन अभी लॉकडाउन की वजह से मेरे पास कुछ वज़न है नहीं, तो ये वजह ये बोरी का वज़न मैंने कर लिया था, वही बोरी मैं आपको ऊपर रख के सेटिंग करना सिखा दूंगा। फिर लाल बटन दबाना है और इसका जो भी वज़न मैंने किया था वो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। तो इसका वज़न है थर्टी एट के जी छः सौ साठ ग्राम। तो मेरे को यहाँ पे thirty eight point six six ऐसा लिखना है, फिर भी वो आ जाएगा। देखो थर्टी एट के जी छः सौ साठ ग्राम यहाँ पे आ गया, मतलब calibration पूरा हो गया। अभी आपको ये जीरो हटाना है तो कैसे हटा सकते हैं उसके बारे में मैं आपको दिखाता हूँ। मतलब पॉइंट के बाद अगर दो शून्य रख करना है तो कैसे करते हैं वो आपको दिखाता हूँ। पहले कांटे को बंद करना है, फिर लाल के ऊपर जो है बटन उसको दबा के स्टार्ट करना है। तो यहाँ पे डम्मी लिखा है आ गया है। तो अभी क्या होगा, यहाँ पे यस लिखा होगा, यस लिखा है उसकी जगह ये लाल के ऊपर जो बटन है उसको दबा के यहाँ पे नो कर देना, फिर लाल। फिर आपको कुछ नहीं करना, पूरा प्रोग्राम लाल से पूरा कर देना है। फिर आप देख रहे होगे कि एक शून्य जो लास्ट में था डम्मी वो हट गया है। अगर वही शून्य वापस लाना है तो वही बटन से आप ला सकते हो। तो उसमें क्या करना है, यहाँ डम्मी है वहाँ पे नो की जगह यस कर देना है। तो जैसा था वैसा पूरा लिख के आ जाएगा thirty eight K G point six six zero. ध्यान रखिए प्रोग्राम पूरा करना है, आधा नहीं छोड़ना है। अभी आप देख रहे हैं कि पॉइंट के बाद तीन शून्य आ गए, ठीक है। तो ये K-9 का मैंने दोनों सेटिंग मैंने आपको सिखा दिया है। तो ऐसे K-9 का आप calibration अपने घर पे कर सकते हैं, ठीक है। धन्यवाद।